प्रेस कीजे बेल आइकन को और WWE के अपडेट्स में सबसे पहले WWE का आने वाला बड़ा पीपीवी सर्वाइवर सीरीज होगा ये पीपीवी 19 नवंबर 2017 को हस्टन टेक्सास के टोयोटर सेंटर में होगा सर्वाइवर सीरीज WWE के बड़े इवेंट्स में से एक है और WWE इस पीपीवी को जबरदस्त शफल बनाना चाहती है इसलिए सर्वाइवर सीरीज में मेचों की स्ट्रॉंग बुकिंग देखने को मिलेगी इस पीपीवी में रेड ब्रांड और ब्लू ब्रांड आमने सामने होंगे अब तक जो मेच बुक हुए वो हैं चैंप वर्षेज चैंप मेच सर्वाइवर सीरीज का सबसे इंट्रेस्टिंग पार्ट 5 on 5 एलिमिनेशन मेच होगा चलिए कुछ मेचों की प्रेडिक्शन करते हैं और कुछ मेचों की बात करते हैं जो बुक हो चुके हैं बुक होने के कारण सर्वाइवर सीरीज मेच शाथ में नहीं दिखेगी अगला मेच इंटर कॉंटिनेंटल चैंपियन दमिज और यूनेटेड इस्टेट चैंपियन बेरॉन कॉर्बिन के बीच होगा इस मेच मेच में कॉर्बिन का पलडा भारी ने जरा रहा है अगला मेच रो वुमन्स चैंपियन और श्मेकडाउन वुमन्स चैंपियन एलेक्षा ब्लिश और नटाइले के बीच होगा अब बात करते हैं टीम रो वर्शेज टीम श्मेकडाउन की इसमें 5-1-5 एलिमिनेशन मेच होंगे मेंस और वुमन्स दोनो डिवीजनों में ये मेच इस प्प्पिविक के सभशेबशे बैतरीन मेचों में से एक होंगे अब बात करेंगे मेंड डिवीजन एलिमिनेशन मेच की तो रो ब्रांट की तरब से अभी तक कोई काल्ड कनफर्म नहीं हुआ लेकिन मेरी प्रिडिक्शन के मुताबिक इस मेच में रो ब्रांट की तरब से रोमन रेंश, समो अजो, कर्ट एंगल, फिन वेलर और जेफ हारडी हिशा लेंगे उमीद है रोमन और समो अजो सर्वाइवर सीरीज तक वाफशी कर लेंगे इस मेच के लिए ब्लू ब्रांट की तरब से एक काल्ड कनफर्म हुआ वो है रेंडी ओर्टन, इसके लावा मेरी प्रिडिक्शन के मुताबिक शिंच के नाका मूरा, एजे स्टाइज, शैन मिकमेन और बोबी रूड भाग लिया सकते हैं वहीं वूमन्स डिविजन में ब्रो ब्रांट की तरब से कैप्टन एलिश्या फॉक्स होगी और दूसरे कार्ड शाशा बैंक्श, बैली, नाया जेक्श और रशुका होशकते हैं ब्लू ब्रांट की कैप्टन बैकी लंच होगी और दूसरे कार्ड शारलेट, फ्लेयर, तमिना, नाउमी और कारमिला होशकते हैं इसके अलावा टीम कलिश्टो वर्सेज, टीम एंजो, एंड कैन और इस्टोमन के बीच मुकाबला देखने को मिल शकता है इसके अलावा एक और मैच भी है जो टीलशी के मैन इवेंट मैचों में सब्से बहतरीन मैच रहा था फिन बेलर और एजे स्टैलिश के बीच ये घमाशान एक बार फिर हमें सर्वाइवर सीरीज में देखने को मिल शकता है दोस्तों ये थी मेरी मैच कार्ड प्रिडिक्शन अगर आपको लगता है और भी कोई मैच फिक्श हो शकता है तो कमेंट करके जरूर बताए अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक, सेर और सब्सक्राइब जरूर कीजेगा धन्यवाद दोस्तों